दोस्तों, अगर आप भी वानिंदु हसरंगा और हार्दिक पांड्या को बेहतरीन ऑलराउंडर मानते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, South Africa से हार के बाद रो पड़े श्रीलंका के कप्तान वानिंदु हसरंगा भारत से आस रखते हुए कहा कुछ ऐसा जिसको सुनकर आप भी रह जाएँगे दंग। जी हाँ दोस्तों, श्रीलंका और South Africa के बीच खेले गए मैच में श्रीलंका की टीम को हार का सामना करना पड़ा है, जिसके बाद अब श्रीलंका के कप्तान वानिंदु हसरंगा का बयान सामने आया है। इस दौरान उन्होंने एक ऐसा बयान जारी कर दिया है जिसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएँगे। तो आखिरकार हार के बाद श्रीलंका के कप्तान वानिंदु हसरंगा ने भारत को लेकर क्या कहा, ये तो आपको बताएँगे ही। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है श्रीलंका की टीम के South Africa के खिलाफ करारी हार के मुख्य जिम्मेदार कौन रहे हैं? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर बताएँ। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आज वर्ल्ड कप का चौथा मैच खेला गया जो श्रीलंका और South Africa के बीच न्यूयॉर्क के नसाउ क्रिकेट स्टेडियम पर खेला गया। इस मैच में श्रीलंका की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जो बिल्कुल गलत साबित हुआ, क्योंकि श्रीलंका की टीम पूरे 20 ओवर भी नहीं खेल पाई और 19.1 ओवर के अंदर मात्र 77 रन पर ऑल आउट हो गई। और इसका पीछा करने के लिए आई South Africa की टीम ने शुरू में लड़खड़ाने के बाद बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए मैच को अपने नाम कर लिया। ऐसे में इस मैच में मिली हार के बाद श्रीलंका की टीम के कप्तान वानिंदु हसरंगा ने भारतीय टीम से उम्मीद करते हुए हैरान कर देने वाला बड़ा बयान जारी कर दिया है, जिसमें श्रीलंका की टीम के कप्तान वानिंदु हसरंगा ने बयान देते हुए कहा कि South Africa और श्रीलंका के बीच खेले गए इस मैच में South Africa की टीम को मिली जीत के बाद मैं काफी ज्यादा निराश हूं, क्योंकि इस मैच में हमारी टीम के सभी खिलाड़ियों का काफी ज्यादा खराब प्रदर्शन देखने को मिला है। इस मैच के अंदर हमारी टीम के बल्लेबाजों ने जिस प्रकार से खराब बल्लेबाजी करते हुए South Africa की टीम को मैच के अंदर पूरी तरीके से हावी होने का मौका दिया है, उसी के कारण आज हमारी टीम को बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा है, क्योंकि इस मैच में हमारी टीम के पास में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का बड़ा स्कोर खड़ा करने का मौका था, लेकिन हमारी टीम के बल्लेबाजों ने आज इस मैच के अंदर बिल्कुल भी बेहतर बल्लेबाजी नहीं की। साथ में हमारी टीम के सभी गेंदबाजों ने पूरी कोशिश की, लेकिन हमारी टीम को इस मैच के अंदर जीत दर्ज करने का मौका बिल्कुल भी नहीं मिल सका। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि इस मैच में हमारी टीम को खराब बल्लेबाजी के कारण हार का सामना करना पड़ा है, लेकिन South Africa की टीम ने आज इस मैच के अंदर बेहतर खेल दिखाया, जिसके चलते उनको जीत मिल गई है। मुझे ऐसा लगता है कि ये टीम जिस प्रकार से आज के मैच में बेहतर तरह से खेलती हुई दिखाई दी है, उस हिसाब से South Africa की टीम को रोक पाना काफी ज्यादा मुश्किल है। अगर इस टीम को कोई रोक सकता है तो वो सिर्फ भारत टीम है। मुझे उम्मीद है कि भारतीय टीम South Africa के खिलाफ काफी ज्यादा बेहतर प्रदर्शन करते हुए जीत दर्ज कर सकती है। इसके अलावा उन्होंने अंत में बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के पास में South Africa की टीम को बुरी तरीके से हारने की काबिलियत मौजूद है। ऐसे में मुझे उम्मीद है कि भारतीय टीम South Africa को हराकर हमारी टीम का बदला भी बड़ी आसानी से ले सकती है। ऐसे में South Africa की टीम भारतीय टीम से बचकर रहे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, श्रीलंका की टीम की हार की असली वजह क्या रही? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, South Africa और श्रीलंका के बीच वर्ल्ड कप का रोमांचक मैच आज खेला गया, जहां पर इस मैच में न्यूयॉर्क के मैदान पर South Africa की टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए जीत हासिल की है। इस मैच में श्रीलंका की टीम के कप्तान हसरंगा ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जो बिल्कुल गलत साबित हुआ और गेंदबाजी करने के लिए South Africa की टीम को आमंत्रित किया, जहां पर इस मैच में श्रीलंका की टीम की तरफ से ओपनिंग करने के लिए निशंका और कुशल मेंडिस मैदान पर आए, जहां पर दोनों ने मिलकर तेरह रन की साझेदारी की। लेकिन इस बीच चौथे ओवर में वर्तमान को आठ गेंद पर तीन रन बनाने के बाद हेनरिक क्लासेन ने हाथों कैच आउट कराया। इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए कमांडो मेंडिस आए। इस बीच दोनों ने मिलकर थोड़ी देर तक टीम को संभाल लिया, लेकिन पावर प्ले के अंदर 24 रन एक विकेट के नुकसान पर श्रीलंका की टीम ने बनाए। लेकिन इस बीच आठ ओवर में कमांडो मेंडिस ने एनरिक नॉर्किया के सामने 15 गेंद पर एक चौके की मदद से 11 रन बनाकर हेनरिक्स के हाथों विकेट दे दिया। इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए कप्तान हसरंगा आए, लेकिन उन्होंने भी अपना विकेट नौ ओवर में केशव महाराज के सामने दो गेंद पर बिना खाता खोले विकेट कीपर के हाथों में दे दिया। ऐसे में अब बल्लेबाजी करने स्वामी विक्रम आए, जो पहले ही गेंद पर गोल्डन डक के रूप में केशव महाराज के सामने क्लीन बोल्ड हो गए। ऐसे में अब बल्लेबाजी करने के लिए असलंका आए तो दूसरी तरफ से कुशल मेंडिस 10 ओवर के अंदर 30 गेंद पर एक चौके की मदद से 19 रन बनाकर एनरिक नॉर्किया के सामने स्टब्स के हाथों कैच आउट होकर अपना विकेट दे दिया। ऐसे में अब बल्लेबाजी करने के लिए एंजेलो मैथ्यूज आए तो दूसरी तरफ से असलंका भी 12 ओवर में एनरिक नॉर्किया के सामने 9 गेंद पर 6 रन बनाकर हेनरिक्स के हाथों अपना विकेट दे बैठे। इसके बाद बल्लेबाजी करने सनका है, जिन्होंने आज कुछ खास कमाल नहीं किया और 10 गेंद पर एक छक्के की मदद से 9 रन बनाकर रबाडा की गेंद पर 15 ओवर में क्लीन बोल्ड होकर अपना विकेट दे दिया। और अब बल्लेबाजी करने महेश आए तो दूसरी तरफ से एंजेलो मैथ्यूज ने 16 गेंद पर दो छक्के की मदद से 16 रन बनाकर एनरिक नॉर्किया के सामने बर्तमैन के हाथों 16 ओवर में कैच आउट होकर अपना विकेट दे दिया। और अब बल्लेबाजी करने पथिराना आए, जो चार गेंद पर बिना खाता खोले रबाडा के सामने मार्करम के हाथों 18 ओवर में कैच आउट होकर अपना विकेट दे बैठे। और अब बल्लेबाजी करने अंतिम बल्लेबाज नुमान तुषारा आए, जो चार गेंद पर बिना खाता खोले अंतिम ओवर में रन आउट हो गए। तो दूसरी तरफ से महेश ने 16 गेंद पर एक चौके की मदद से सात रन की नाबाद पारी खेली, जिसके चलते श्रीलंका की टीम 19.1 ओवर में 77 रन पर ऑल आउट हो गई। इस बीच एनरिक नॉर्किया ने सर्वाधिक चार विकेट लिए, तो वहीं केशव महाराज और रबाडा को दो दो विकेट मिले। तो वहीं अठहत्तर रन के लक्ष्य का पीछा करने जैसे ही South Africa की टीम मैदान पर आई तो South Africa की टीम की तरफ से ओपनिंग करने क्विंटन डिकॉक और हेनरिक्स की सलामी जोड़ी मैदान पर उतरी और इस बीच दूसरे ओवर में 10 रन की सलामी साझेदारी को तोड़ दिया और हेनरिक्स को दो गेंद पर एक चौके की मदद से चार रन बनाकर कमिंदु मेंडिस के हाथ में कैच आउट कराया। और अब बल्लेबाजी करने कप्तान एडन मार्क्रम आए, जो चौदह गेंद पर एक छक्के की मदद से बारह रन बनाने के बाद पाँच ओवर में शंका की गेंद पर कमिंदु मेंडिस के हाथों कैच आउट हो गए। और अब बल्लेबाजी करने ट्रिस्टन स्टब्स आए, जिन्होंने अब क्विंटन डिकॉक के साथ शानदार बल्लेबाजी की और इसी के साथ पाँच ओवर की समाप्ति तक अफ्रीका की टीम ने तेईस रन दो विकेट के नुकसान पर बनाए और इसी तरीके की बेहतरीन बल्लेबाजी के चलते South Africa की टीम ने श्रीलंका की टीम के खिलाफ शानदार तरीके से जीत हासिल कर ली। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में कि टीम की जीत के असली हीरो कौन रहे हैं? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में ज़रूर दें।
दोस्तों टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की शुरुआत बेहतर तरीके से हो चुकी है, जहाँ पर वेस्टइंडीज और अमेरिका की धरती पर खेले जाने वाले इस वर्ल्ड कप का ओपनिंग मैच अमेरिका की टीम कनाडा के खिलाफ जीत के साथ टूर्नामेंट की शुरुआत की है। हालाँकि अभी तक भारतीय टीम ने टूर्नामेंट की शुरुआत नहीं की है, लेकिन अब भारतीय टीम भी अपना पहला मैच खेलने के लिए तैयार है, जो आयरलैंड के खिलाफ खेला जाने वाला है। तो आइए इस मैच के बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं। दरअसल भारतीय टीम और आयरलैंड के बीच में अब तक सात टी मैचेस खेले गए हैं, जहाँ पर भारतीय टीम ने सभी मैचों में जीत दर्ज की और आयरलैंड की टीम को खाता खोलने का भी मौका नहीं मिला है। ऐसे में यहाँ पर दोनों टीमों के बीच होने वाले मैच में भारतीय टीम को काफ़ी ज़्यादा मज़बूत आयरलैंड की टीम के खिलाफ माना जा रहा है। दोस्तों, भारत और आयरलैंड के बीच अब पहला मैच न्यूयॉर्क के नसाउ क्रिकेट स्टेडियम पर खेला जाने वाला है, जो हाल ही में बना है। ऐसे में इस टेम्पररी मैदान पर आज तक कोई भी मैच नहीं खेला गया, लेकिन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा रोमांचक मैच दोनों टीमों के बीच देखने को मिल सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, यहाँ की पिच रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पर तेज गेंदबाज को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। इस मैदान पर बल्लेबाजी करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ पर उछाल कभी ज़्यादा और कभी कम दिखाई देती है। ऐसे में यहाँ पर बल्लेबाजों को बड़ा शॉट मारने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, जिसके चलते ये मैच रोमांचक हो सकता है। तो वहीं मैच वाले दिन मौसम के हालात के बारे में बात करें तो दोनों टीमों के बीच होने वाले मैच के दौरान बारिश की संभावना ना के बराबर है। इसके चलते पूरा मैच हो सकता है। तो वहीं यहाँ पर जो भी कप्तान टॉस जीतेगा, वो पहले गेंदबाजी करने का फैसला कर सकता है। दोस्तों, दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन के बारे में अगर बात करें तो इस मैच में आयरलैंड की टीम की तरफ़ से ओपनिंग करने के लिए कप्तान पॉल स्टर्लिंग और एंड्रयू बेलबर्नी को खेलने का मौका मिलने वाला है। इतना ही नहीं मध्य क्रम के अंदर विकेट कीपर के रूप में टकर और HarryTector को खेलने का मौका मिलेगा। इतना ही नहीं, ऑलराउंडर के तौर पर गेराल्ड डेलानी के साथ में कैम्फर और GeorgeDockrell को खेलने का मौका मिलने वाला है। तो वहीं गेंदबाज के तौर पर जोशुआ लिटिल, मार्क एडर और यंग को खेलने का मौका भारत के खिलाफ इस मैच में अब मिल सकता है। और ये टीम भारतीय टीम के खिलाफ जीत दर्ज करने के साथ बड़ा उलटफेर करने के लिए भी तैयार हो गई है। तो वहीं भारतीय टीम की तरफ़ से पारी की शुरुआत करने के लिए कप्तान rohitsharma और viratkohli की सलामी जोड़ी खेलती दिखाई देने वाली है, जो अपने शानदार फॉर्म में है। तो वहीं मध्य क्रम में SuryakumarYadav विकेट कीपर बल्लेबाज rishabhpant को खेलने का मौका मिलेगा, जो लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। इसके अलावा ऑलराउंडर के तौर पर ravindrajadeja, hardikpandya और shivamdube को खेलने का मौका मिलेगा, जो अपनी गेंदबाजी के साथ अच्छी बल्लेबाजी से सभी को प्रभावित करेंगे। वहीं गेंदबाज के तौर पर kuldeepyadav और arshdeepsingh, mohammadsiraj और jaspritbumrah को शामिल किया गया, जो विरोधी टीम को अपनी गेंदबाजी से परेशान कर सकते हैं। और दोस्तों, भारत और आयरलैंड के बीच ये मैच 5 जून को शाम 8 बजे से न्यूयॉर्क के नसाउ क्रिकेट स्टेडियम पर खेला जाने वाला है, जो भारतीय समय अनुसार रात 8 बजे से शुरू होगा। इस दौरान टॉस का समय 7:30 बजे का होगा, तो वहीं लाइव स्ट्रीमिंग 6:30 बजे से प्रारंभ हो जाएगी। भारत और आयरलैंड के बीच इस मैच का लाइव टेलीकास्ट आप स्टार स्पोर्ट्स के नेटवर्क पर देख सकते हैं, तो वहीं हिंदी में भी कमेंट्री के साथ आप इसका आनंद उठा सकते हैं। वहीं ऑनलाइन स्ट्रीमिंग में इसका लाइव प्रसारण आप डिज्नी हॉटस्टार पर मुफ्त में देख सकते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, भारतीय टीम को आयरलैंड के खिलाफ मैच में जीत दर्ज करने का मौका मिलेगा या नहीं? comment में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप शानदार तरीके से शुरू हो चुका है।